हेलो प्यारे बच्चों, आज हम PRE BOARD का CLASS 10th का science का पेपर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो उसमें चार पार्ट होते हैं। पहले पार्ट में एक से बीस तक क्वेश्चन होते हैं, जिसमें प्रत्येक भाग एक एक अंक का होता है। इसमें एमसीक्यू भी होते हैं, ठीक है, और अभिकथन कारण प्रकार के प्रश्न भी होते हैं। और पार्ट बी है, यानी खंड बा, प्रश्न संख्या इक्कीस से छब्बीस तक दो दो मार्क्स के क्वेश्चन है, सत्ताईस से तैंतीस तक तीन तीन मार्क्स के और चौंतीस से छत्तीस तक पाँच पाँच मार्क्स के हैं। अब हम क्वेश्चंस को देख लेते हैं। सोडियम सल्फेट विलयन को बेरियम क्लोराइड विलयन में मिलाने पर होने वाला एक प्रेक्षण लिखिए। इस प्रेक्षण के लिए जिम्मेदार रासायनिक अभिक्रिया का नाम भी लिखिए। ठीक है, और तो इसमें क्या प्रेक्षण होगा? इसमें बेरियम सल्फेट का वाइट कलर का प्रेसिपिटेट बनेगा। ठीक है, और यह है द्विविस्थापन अभिक्रिया, यानी हम अगर sodium N A two S O four sodium sulphate को मिलाते हैं बेरियम क्लोराइड में B A C L two में, तो it will give barium sulphate S O four, B S O four plus two N A N A C L. ठीक है, तो बेरियम सल्फेट का सफेद रंग का अवक्षेप बनेगा द्विविस्थापन अभिक्रिया। और लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर ऑक्सीजन के अलावा बनने वाले अन्य उत्पादों के नाम हैं लेड ऑक्साइड यानी P B O and nitrogen dioxide N O two. ठीक है, दो उत्पाद बनेंगे, प्लस लिखने की जरूरत नहीं है, पी बी ओ और कॉमा लगा दें एन ओ टू। उस लवण का रासायनिक नाम एवं सूत्र लिखिए जिसका उपयोग पीने वाले पानी को जीवाणु मुक्त करने और लॉन्ड्री में साफ कपड़ों के विरंजन के लिए उपयोग किया जाता है। Write the chemical name and chemical formula of a salt which is used to make drinking water free from germs and bleaching wash cloth in laundry. तो इसमें इसका है C A O C L two, calcium oxychloride यानी कि ब्लीचिंग पाउडर। थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सहसंयोजी यौगिकों का लक्षण नहीं है? तो इसका आंसर है सी, विद्युत का चालन करते हैं, दे कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, ये आंसर है। ठीक है, यानी कोवलेंट कंपाउंड की यह कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं होती, सहसंयोजी यौगिकों का यह गुण नहीं होता है। रात में तारे क्यों टिमटिमाते हैं? वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। दोपहर में सूर्य सफ़ेद क्यों दिखाई देता है? क्योंकि दोपहर में प्रकाश का प्रकीर्णन कम होता है, ठीक है, इसलिए सूर्य सफ़ेद दिखाई देता है, क्योंकि सूर्य का प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना होता है, सातों रंग मिलकर सफ़ेद हो जाते हैं। जब प्रकीर्णन नहीं होगा किसी एक कलर का तो सारे सातों के सातों रंग हमें दिखाई देंगे, इसलिए हमें सूर्य सफ़ेद रंग का दिखाई देता है। और सुबह और शाम को, जैसे कई बार प्रश्न आ जाता है कि सुबह और शाम के समय सूर्य लाल क्यों दिखाई देता है? क्योंकि बाकी रंगों का प्रकीर्णन हो जाता है वायुमंडल द्वारा और लाल जो है प्रकाश हमारे तक पहुंचता है, क्योंकि उसकी तरंग दैर्ध्य बड़ी होती है। कई बार प्रश्न ये आता है, ये तो पहली बार ही आया है। प्रश्न पाँच है, एक अवतल दर्पण का आधा भाग काले रंग के कागज से ढका है, क्या यह दर्पण वस्तु की पूर्ण छवि का निर्माण करेगा? यस, करेगा, लेकिन कुछ ही स्थितियों में, ठीक है, आपको सिर्फ करना है, करेगा। इस दर्पण का चित्र बनाइए, तो अवतल दर्पण का चित्र आप ऐसे बना सकते हैं, ठीक है, फिर ऐसे बना लें। और अगर F पर है वस्तु या F और P के बीच में है तो पूर्ण ही छवि बनेगी, अन्य स्थितियों में छवि अपूर्ण भी बन सकती है। प्रश्न छह है, एक अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणों का परावर्तन किस प्रकार होगा? तो अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणों का परावर्तन फोकस से होगा। जैसे ये अवतल दर्पण है तो ये मुख्य अक्ष इसका ये है, इसके समांतर अगर कोई रेखा से आ रही है तो टकराने के बाद फोकस से होती हुई जाएगी। इस तरीके से इसका परावर्तन होगा। विद्युत धारा में प्र-, धारा प्रभावित होने पर दिक् सूचक की सुई में क्या होगा? तो दिक् सूचक की सुई में मूवमेंट होगा, डिफ्लेक्शन होगा, यानी कंपन होगा, थोड़ा सा एक स्थान से दूसरे स्थान थोड़ी इसमें कंपन होगा, ठीक है। एक विद्युत धारावाही परिनालिका के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींचिए। तो आप इस तरीके से एक सबसे पहले एक परिनालिका बना सकते हैं इस तरीके से, और ये अगर नॉर्थ है, ये साउथ है, तो सिंपल इस तरीके से आप ये दिशाएं दिखा दिए, नॉर्थ से साउथ की तरफ, बाहर से, और अंदर से आएंगी साउथ से नॉर्थ की तरफ, ठीक है। इस तरीके से आप परिनालिका का चित्र बना सकते हैं।
नेक्स्ट है, उस युक्ति का नाम लिखिए जो एक चालक में विद्युत विभवांतर को बनाए रखने में मदद करता है। सेल या बैटरी लिख सकते हैं इसमें। एक चालक के सिरों पर विद्युत विभवांतर को मापने में उपयोग होता है वोल्ट मीटर। अथवा घरेलू परिपथ में विद्युत उपकरणों को पार्श्व क्रम में जोड़ने के कोई दो लाभों की को सूचीबद्ध कीजिए। एक तो ये होता है कि पार्श्व क्रम में जो जितने भी उपकरण होते हैं उनको उनकी ज़रूरत की विद्युत मिल जाती है, करंट मिल जाता है। दूसरा ये होता है यदि एक उपकरण खराब हो जाए तो बाकी उपकरण अपना काम करते रहते हैं। जबकि सीरीज़ में क्या होता है, श्रेणी क्रम में अगर एक उपकरण खराब हो जाए तो सारे उपकरण परिपथ टूट जाएगा और आगे तक विद्युत धारा नहीं पहुंच पाएगी, सारे उपकरण बंद हो जाएंगे। प्रश्न दस है, हृदय के आलिंद और निलय में से किसकी भित्ति मोटी होती है और क्यों? From atrium and ventricle of the heart which one has thicker wall and why? तो इसमें निलय की भित्ति मोटी होती है वेंट्रिकल की, क्योंकि इसको ब्लड पंप करना होता है हृदय से शरीर के भागों में। पादपों में जंतुओं की अपेक्षा ऊर्जा की आवश्यकता कम क्यों होती है? क्योंकि पाद पादप एक स्थान पर रहते हैं, उनमें मूवमेंट नहीं होता। पहली बात तो ये गति नहीं करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं जाते हैं। दूसरा, उसमें जो कोशिकाएं होती हैं, ज़्यादातर जो टिश्यू होते हैं, ऊतक होते हैं, वो डेड होते हैं, मृत होते हैं। स्थलीय जीवों की तुलना में जलीय जलीय जीवों में सांस लेने की दर बहुत तेज क्यों होती है? क्योंकि जल में ऑक्सीजन जो घुली होती है उसकी मात्रा बहुत कम होती है और वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होती है। जैवमंडल में डीकम्पोजर्स यानी अपमार्जक का अस्तित्व अति आवश्यक है, पुष्टि कीजिए। जो डीकम्पोजर्स होते हैं, अपमार्जक, वो मृत सड़े गले जानवरों को या पत्तियों को या जो वेस्ट मटेरियल हैं उनका अपघटन कर देते हैं, इसलिए वह वातावरण को साफ सुथरा रखने के लिए अति आवश्यक हैं। अथवा कुछ पदार्थ अजैव निम्नीकरणीय क्यों होते हैं? भाई कुछ पदार्थों को जो अपमार्जक हैं, जो छोटे सूक्ष्म जीव हैं, वो उनका उनको डिकम्पोज नहीं कर पाते हैं, ठीक है, उन यानी उनका अपघटन नहीं कर पाते हैं, इसलिए उन्हें अजैव निम्नीकरणीय कहते हैं, ठीक है, यानी नॉन बायोडिग्रेडेबल। जैसे कि पॉलीथीन है और एल्यूमिनियम फॉइल है, उसका डिग्रेडेशन नहीं होता। पाचन क्रिया में पित्तरस के दो कार्य। पहला कार्य तो है ये क्षारीय माध्यम प्रदान करता है, जिससे कि ट्रिप्सिन एंजाइम और पैनक्रियाटिक जूस जो एंजाइम रिलीज करता है वो ठीक से काम कर सकें, क्योंकि वो सारे माध्यम में ही काम कर पाते हैं। दूसरा यह है, इसमें पित्तरस में जो पित्त लवण होते हैं वो इमल्सीकरण कर देते हैं वसा का, और उनको छोटी-छोटी बूंदों में, वसा की बड़ी बूंदों को छोटी बूंदों में बदल देते हैं।
तो इस तरीके से हमने इन तेरह प्रश्नों को किया। बाकी के प्रश्न हम दूसरे पार्ट में करेंगे।